पूरे देश में janta curfew जारी है और लोग इसका पालन भी कर रहे हैं। दिल्ली से लेकर लखनऊ तक हर जगह पूरे नियम से इसका पालन किया जा रहा है। हम आपको देश भर की आठ तस्वीरें दिखा रहे हैं जिसमें अलग अलग जगहों पर janta curfew की ये तस्वीरें हैं। राजधानी दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, बेंगलुरु, जयपुर, लखनऊ, पटना, यानी पूरे देश में janta curfew का असर जो है वो देखने को मिल रहा है। लोग अपने घरों में हैं और ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। आपको समझना होगा कि ये आप ही के लिए है, क्योंकि coronavirus की जो चेन है उसे तोड़ना है और अगर उसे तोड़ना है तो आज आपको janta curfew में अपना योगदान देना होगा, अपने घरों पर रहना होगा, क्योंकि ये आपकी और आपके प्रियजनों यानी कि आपके परिवार वालों की सुरक्षा के लिए है। कोरोना को हराना है, ये जंग भारत ने छेड़ रखी है और कोरोना हारेगा अगर हम इसी तरीके से कोरोना के खिलाफ एक साथ एकजुट होकर लड़ाई लड़ते रहेंगे। janta curfew पर राजधानी लखनऊ में पुलिस की मुस्तैदी है। इसको देखने के लिए ADG लॉ एंड ऑर्डर पीवी रमाशास्त्री ने हजरतगंज से लेकर पुराने लखनऊ तक का जायजा लिया। ABP Ganga से खास बातचीत में पीवी रमाशास्त्री ने बताया कि पुलिस ने स्वास्थ्य और नगर निगम के साथ मिलकर पूरे इंतजाम किए हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर janta curfew लागू है। लखनऊ की सड़कों पर सन्नाटा है, लोग घरों में हैं और पुलिस गश्त कर रही है। पुलिस की मुस्तैदी का जायजा लेने के लिए खुद हमारे साथ बात करेंगे कि एडीजी लॉ एंड ऑर्डर के पद पर पीवी रामाशास्त्री जी, उनसे पूछेंगे सर कैसे इस पूरे कवायद को सफल बनाएंगे janta curfew की जो प्रधानमंत्री जी ने अपील की है।
देखिए, ये जो जनता वॉलंटरीली कर रही है, ये janta curfew को अनुपालन कर रहे हैं कि ये अच्छी बात है कि लोग अपने जिम्मेदारियों को समझ रहे हैं और गवर्नमेंट के अपील को स्वीकार करते हुए और समाज के हित में और उनके अपने के हित में लोग इन इंडोर्स रह रहे हैं, ये अच्छी बात है।
लखनऊ की सड़कों पे तो हालात ठीक हैं, प्रदेश में अन्य जगहों पर क्या हालात हैं सर, किस तरीके के वहां पर इनपुट्स मिल रहे हैं?
हाँ, जगह जगह पर मेरी बात निरंतर हो रही है और हर जगह जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन निरंतर भ्रमणशील है और ये देख रहे हैं कि किसी का कोई इमरजेंसी सर्विसेज कोई बाधित ना हो और नॉर्मल व्यवस्था बनी रहे और बाकी कोई जो संक्रमण के लिए रोकने के लिए जो उपाय हैं इसका भी टाइम टू टाइम जो सामान्य प्रशासन, मेडिकल प्रशासन और सा, और पुलिस साथ में हैं, ये सब निरंतर प्रयत्नशील हैं।
सर एक आखिरी सवाल, आप जहां पर हैं यहां पर सर 100 मीटर की दूरी पर प्रदर्शन हो रहा है सीएनआरसी को लेकर के, पुलिस ने अवेयर भी किया उनको कि इस कोरोना के चक्र को तोड़ने के लिए, अपनी ज़िंदगी को बचाने के लिए इस प्रदर्शन को खत्म किया जाए। धारा 144 लागू है, मान नहीं रहे हैं, कैसे इनकी अपनी इनकी ज़िंदगी को बचाने के लिए कैसे अब निपटेंगे? बड़ी चुनौती ये खुद बन गए हैं।
ये पहली बात है, हर नागरिक को खुद को ही नहीं सोचना चाहिए, पूरे समाज के लिए सोचना चाहिए। अगर मैं फॉर एग्जांपल, मैं अपनी एग्जांपल बता दूं, मैं खुद अनुपालन ना करूं स्वास्थ्य संबंधी, अगर कोई मुझे कोई प्रॉब्लम अगर होता है तो अगर मैं खुद क्वारंटीन ना रहूं, अगर मैं खुद जो मेडिकल जो बुलेटिन्स वगैरह जारी कर रहे हैं, इसके गाइडलाइंस हैं, इनका पालन ना करूं, तो मुझे खुद सोचना चाहिए आ, मैं कर क्या रहा हूं कि पूरे समाज के लिए क्या कर रहा हूं। इसलिए
इनके लिए कार्रवाई की कोई अभी तक?
अब आप सिटी पुलिस से आप संपर्क में रहते हैं और सिटी पुलिस अप्रोप्रिएट टाइम पर अप्रोप्रिएट कार्रवाई अगर कानूनन अगर जो बनता है वो करेंगे। बाकी जो आज हमारा जो यहाँ पर बाहर के निकलने का मतलब यह है कि हम अपना जो लोग ड्यूटी कर रहे हैं उनका हौसला बढ़ाने के लिए और बाकी जनरली जायजा लेने के लिए कर रहे हैं। Take care.
Thank you sir. ये थे हमारे साथ ADG लॉ एंड ऑर्डर पीवी रमाशास्त्री जी, जिन्होंने कहा कि लोग अपनी खुद सुरक्षा करें, मेडिकल की जो गाइडलाइंस है उसका फॉलो करें, प्रदर्शन करना है लेकिन अपनी ज़िंदगी से खिलवाड़ कतई न करें। पीवी रामाशास्त्री लखनऊ की सड़कों पर पुलिसकर्मियों की हौसला अफजाई के लिए उनका जायजा ले रहे हैं, सड़कों पर निकले हैं, किस तरीके व्यवस्थाएं हैं, पुलिस वाले कैसे ड्यूटी दे रहे हैं, इसकी खुद निगरानी ADG लॉ एंड ऑर्डर पीवी रमाशास्त्री कर रहे हैं। कैमरा पर्सन मेरी हसन के साथ संतोष कुमार, ABP Ganga.